Baleno की प्रॉब्लम हम सबको पता है, मारुति स्ट्रेंथ के मामले में गाड़ियों को इंप्रूव नहीं कर रहा है। तो ऐसे केसेस के अंदर यस, ये गाड़ी कुछ गाड़ियों के मुकाबले थोड़ा सा वीक परफॉर्म करती है when it comes to crashes. Do you think पिछली वीडियो का ये वाला कंज्यूमर फीडबैक नई Baleno के अंदर कुछ चेंजेस लेकर आया होगा? एंड जैसे हमने पुरानी Baleno की वीडियो में बात करी थी कि जब से पुरानी Baleno मार्केट में आई थी उसने अपनी पकड़ बना के रखी हुई थी एंड उस पकड़ को तोड़ने के लिए Hyundai ने i twenty को काफ़ी ज़्यादा अच्छे चेंजेस किए एंड then Tata ने Altroz को अपने बहुत ही अच्छे प्रीमियम प्रोडक्ट को लॉन्च किया उस सेल्स को पीछे करने के लिए एंड उसका रिजल्ट भी दिखना शुरू हो गया था। इसलिए मारुति ने Baleno को एक डिसेंट अपडेट दिया। Now it is not a completely new update, it is just a facelift, a mid life update जिसको कहेंगे। लेकिन इस अपडेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं जो इस Baleno को और ज़्यादा डिज़ायरेबल बना देती हैं। एंड सबसे अच्छी बात, सेफ्टी का तो मुझे पता नहीं, लेकिन आउटर शीट को ज़रूर सुधारा गया है। इस वीडियो को एंड तक देखते रहें because इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इस गाड़ी में क्या अच्छा है, क्या बुरा है, किस आदमी को ये लेनी चाहिए, किसको ये अवॉइड करनी चाहिए। मेरा नाम Gaganpreet Singh, आप लोग देख रहे हैं Spare Wheel and let's begin. And नई Baleno की आत्मा पहले की तरह मासूम है, लेकिन इसने कपड़े थोड़े से स्टाइलिश पहन लिए हैं। जहाँ पहली Baleno आपको थोड़ी सी हैप्पी हैचबैक लगती थी, ये आपको थोड़ी सी स्पोर्टी और अग्रेसिव लगेगी। ऑन the bonnet आपके पास है ये मस्कुलिन क्रीसेस, then आपको क्लैमशेल बॉनेट डिजाइन मिलता है जो कि थोड़ा आगे तक कवर लगता है आपको। उसके अलावा you can see the black accent जो हल्का सा स्पोर्टी करेक्टर दे रहा है गाड़ी को। You have this chrome slatting जो दोनों हेडलैम्प्स को कनेक्ट करता है। हेडलैम्प्स पहले के मुकाबले थोड़े से स्लीक कर दिए गए हैं। पहले की तरह प्रोजेक्टर है, then you have the indicator and आपको हाई वेरिएंट्स के अंदर डी आर एल मिलते हैं यहाँ पे तीन। Then delta variant के अंदर आपको फॉग लैम्प नहीं मिलते। ओवरऑल जो बॉनेट है वो थोड़ा सा फ्लैट कर दिया गया है एंड जो बम्पर का लिप है बहुत ज़्यादा सटल नहीं है, हल्का सा उसको अग्रेशन दिया गया है, लेकिन अगेन बहुत ज़्यादा शार्प भी नहीं है। ओवरऑल जो गाड़ी का फ्रंट लुक है वो पहले के मुकाबले थोड़ा सा स्पोर्टी और थोड़ा सा स्लीक, थोड़ा सा शार्प लगता है। बात करते हैं गाड़ी के साइड्स की, जहां ज़्यादा कुछ है नहीं। एंड साइड्स पे अगर आप कार को एक छोटा अपडेट दे रहे हो तो आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ माइल्ड चीज़ें होती हैं एंड वो चीज़ें भी मेरे को लग रहा है फ्रंट और रेयर के चेंज की वजह से ही आपको दिख रही होंगी। तो जो ओवरऑल लुक है गाड़ी का वो पहले के जैसे ही है, इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है। लेकिन आपको एक दो छोटे छोटे चेंजेस दिखा देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप ध्यान से यहाँ बम्पर के पास देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक कॉर्नर दिखेगा इस किसी एरिया के अंदर एंड सिमिलर आपको एक कॉर्नर, एक पॉइंटी डिजाइन दिखेगा यहाँ पीछे की तरफ। तो ये है फ्रंट एंड अपडेट चेंजेस की वजह से, जिसकी वजह से कार थोड़ी सी आपको स्लीक महसूस होगी अगर आप ये वाला कार का पार्ट देखेंगे तो। इसके अलावा जो शोल्डर लाइन है उसको थोड़ा सा यहाँ पे शार्प कर दिया गया है फ्रंट की तरफ एंड then rear की तरफ थोड़ा सा शार्प कर दिया गया है।
इस एरिया के अंदर। एंड बीच में शोल्डर लाइन आपकी काफ़ी ज़्यादा स्मज है, तो ये थोड़ा सा आपको पिछले वाला का लुक देती है, लेकिन अगर आप इन शोल्डर लाइन को देखते हो तो आपको हल्का सा अपडेटेड लुक मिलता है। तो that's most of the Balenos. के अलावा यहाँ पे कोई मेजर चेंजेस नहीं है। टायर्स की अगर मैं बात करूँ तो आपको इसके अंदर फिफ्टीन इंच टायर मिलते हैं वन एटी फाइव सेक्शन के। Then you have this folding O R V M जिसके ऊपर इंडिकेटर्स हैं। ओ आर वी एम्स का लॉक के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, ये आपको मैनुअली अंदर से फोल्ड करने पड़ते हैं, but these are electrically foldable, तो that's a good touch. उसके अलावा there is not much to talk about the Baleno. You can see the antenna जो थोड़ा सा अलग लगता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि आगे नहीं पीछे की तरफ है, तो यहाँ पर आपको ऑड नहीं लगता। विंडोज गाड़ी की काफ़ी ज़्यादा डिसेंट साइज की है, not too big but not too small as well, तो अंदर एरियानेस थोड़ी बहुत तो इसकी बनी रहती है। बात करते हैं गाड़ी के रेयर की। एंड फ्रंट के जैसे रेयर पर भी कुछ डिस्टिंक्टिव चेंजेस है जिनकी हम बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मिलता है एक spoiler, then high mounted stop lamp, एक मैसिव रेयर विंडशील्ड जो कि मेरे को लगता है बाकी कॉम्पिटिशन के मुकाबले थोड़ी सी बड़ी ही है। Then boot lid के लेफ्ट साइड के ऊपर आपको मिलता है Baleno का लोगो एंड राइट साइड पे there are no such badging. लेकिन जो चेंजेस है इस बार वो है ये टेल लैंप्स। जहाँ पुरानी Baleno के टेल लैंप्स बॉडी के ऊपर थे, नई Baleno के अंदर आपको ये बूट लिड के ऊपर भी मिलता है, तो हल्का सा प्रीमियमनेस गाड़ी की बढ़ा दी गई है लुक्स के मामले में। उसके अलावा जो नया टेल लैंप है इसका हल्का सा डिज़ाइन भी चेंज किया गया है। कुछ लोगों को लगता है ये डब्ल्यू आर वी से इंस्पायर्ड है because of the looks, let it be. पुराने Baleno में आपको ना बड़ी बड़ी बिंदियाँ मिलती थी, I think छः, जो नए Baleno में चार कर दिए, थोड़ा छोटा कर दिया है, बट नीचे you can see these L E D elements, तो देखने में अच्छी ज़रूर लगती है, लेकिन मुझे पुराने वाले की वो जो बिंदियाँ थी बड़ी बड़ी वो बहुत ज़्यादा पसंद थी। Then centre में आपके पास यहाँ पे हेलोजन लैंप्स है for indicator and for reverse as well. नीचे आपके पास है रिफ्लेक्टर। जो बम्पर है you can see it is quite massive, ये बहुत ज़्यादा बड़ा एक प्लास्टिक लगता है, लेकिन कट्स की वजह से ना इसके ऊपर बल्क नहीं है वो वाला। And on the bumper you can see company fitted reverse parking sensors. बात करते हैं गाड़ी के बूट स्पेस की। And this is the boot space of the all new Baleno. It is quite adequate for a family. And अगर आप ट्रिप्स पे जा रहे हो, पिकनिक्स पे जा रहे हो, तो आपको यहाँ पे डिसेंट सामान आ जाएगा। मेरे को नहीं लगता आपको किसी तरह की यहाँ पे कंप्लेन होगी। सेगमेंट में सबसे ज़्यादा बूट स्पेस Altroz का है। I don't remember Baleno या i twenty के क्या फिगर्स हैं, बट Altroz का सबसे ज़्यादा है। एंड ये जो कवर कर रखा है इन्होंने साइड को, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से किया हुआ है। लेकिन I have notice something, जो ये वाली साइड है ये तो काफ़ी अच्छी है, ठीक है, ये अंदर से फिट है, यहाँ पर कोई चीज़ होगी जिसकी वजह से इसको सपोर्ट मिला हुआ है। ये वाली जो साइड है it is quite flimsy, you can see, ये ऐसे हिलता है जैसे ओ my God, ये इतनी ईजिली खुल जाता है। ठीक है, इसको कर देते हैं हम बंद। एंड उसके अलावा अगर मैं ट्रे की बात करूँ तो ट्रे खोलने के लिए आपको यहाँ पे एक मोरी मिलती है, not the right word but that's the tray and that's the spare wheel. यहाँ पे आपको ये दो मिलते हैं छोटे छोटे, मतलब पैनल्स या फिटिंग्स के लिए, जो भी इसको आप बोलना चाहो, पॉइंट्स। तो that's the boot space. यहाँ पे आपके पास एंकर सीट्स के एंकर पॉइंट्स हैं चाइल्ड सीट्स के लिए, तो that's a very nice touch. Overall जो प्रैक्टिकलिटी गाड़ी की वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। This tray is also nice, but there is something about the Baleno which I would like to say, and that is this glass. ये ना लिड से बाहर आ रखा है, तो वैसे तो इसकी मैंने ज़्यादा टूटने की कोई न्यूज़ वगैरह नहीं सुनी, लेकिन I feel like this is not the very best place. अगर आप पे किसी का हाथ आएगा या कुछ भी आएगा, वैसे देखो हाथ आने में तो हाथ टूटता ही है, पर ये शीशा भी टूट जाएगा। एंड this is something जो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बट इसकी जो रियल लाइफ प्रैक्टिकलिटी है वो कितनी अच्छी है, I have no idea about it, I can not say anything about it. Looks quite fragile from this part, but overall the boot is nice. So that's the boot space of the Baleno. बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर्स की। एंड अंदर जाने से पहले डोर के ओपनिंग एंगल की बात कर लेते हैं। ये जो आती है ना ट्वाइस बी पी, मुझे बहुत अच्छी लगती है मारुति की। एंड डोर पहले आपका यहाँ रुकता है, दूसरा आपका डोर रुकता है इस जगह पर। तो आपको यहाँ पर टू पॉइंट्स मिलते हैं जहाँ पे आपका डोर रुकता है। That is quite nice. Opening angle is quite good. अंदर बैठने में किसी तरह की दिक्कत आपको नहीं आएगी। थर्ड की अगर मैं बात करूँ तो आपको हल्का सा थर्ड ज़रूर फील होता है, because Maruti कहता है उन्होंने आउटर शीट के अंदर कुछ इंप्रूवमेंट किए हैं। I feel like वो इंप्रूवमेंट्स आपको रियल लाइफ के अंदर हल्के हल्के महसूस होंगे। Very nice. अब ये है नई वाली Baleno का डैशबोर्ड जो आप देख रहे हैं। एंड पुराना डैशबोर्ड भी काफ़ी ज़्यादा फंकी था, लेकिन नए में इन्होंने इसको और प्रीमियम टच देने की कोशिश की है, जैसे इन्होंने अलग अलग कलर्स यूज़ किए हुए हैं। तो थोड़ा सा आपको अच्छा ज़रूर लगेगा इस Baleno को देखकर, लेकिन ये अलग अलग इंसान की अपनी अपनी पर्सपेक्टिव है, अपना अपना कि उसको अच्छा लगता है कि नहीं लगता। मुझे ओवरऑल नए Baleno का इंटीरियर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। हाउएवर जो ऊपर का ये पार्ट है स्क्रीन वाला, ये थोड़ा बहुत इंस्पायर्ड लगता है टाटा की कार से। एंड जो नीचे का पार्ट है वो थोड़ा बहुत ह्युंडई कार से इंस्पायर्ड लगता है, पर उसकी हम थोड़ी देर के अंदर बात करते हैं। सबसे पहले अगर मैं स्टीयरिंग व्हील की बात करूँ तो स्टीयरिंग व्हील की शेप काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, लेकिन इसको घुमाने के लिए अब ये लॉक ही हो गया है। घुमाने के लिए हमको ज़रूरत है चाबी की, तो चाबी लगाते हैं ये ऐसे। एंड ये सारे आइकन्स आते हैं जब आप कार को ऑन करते हो। एंड कार को करते हैं स्टार्ट। तो बड़े हल्के रंबल के साथ कार ऑन हो गई है, ए सी भी ऑन हो गया, because धूप अगर आप देखोगे बाहर एकदम से काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। तो now it is very light, look at this, it is very nice. आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलता है जैसा आपको स्विफ्ट के अंदर मिलता था, तो ये कार की अपीयरेंस को थोड़ा सा और एनहांस कर देता है। यहाँ पे आपको ये साटन टच मिलता है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा क्रोम रिंग मिलेगा। तो ये दो अलग अलग मटीरियल लग रहे हैं मुझे प्रोबेबली। यस, ये जो क्रोम रिंग है ये अलग है, ये जो साटन का टच है ये अलग है। लेफ्ट साइड में आपको कुछ बटन मिलते हैं for the infotainment system. Right side के बटन I think सिर्फ हाई वेरिएंट्स के अंदर आते हैं। उसके अलावा नीचे आपको कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं। This is to pick the call, call उठाने के लिए, कॉल काटने के लिए एंड फ़ोन को कमांड देने के लिए। हायर वेरिएंट्स के अंदर आप यहाँ से इंफोटेनमेंट सिस्टम को भी कमांड दे सकते हो। तो that's the steering wheel. इसके अलावा इसके अंदर आपको टिल्ट एडजस्टमेंट भी मिलती है एंड स्टीयरिंग को आप एक हाथ से बंद भी कर सकते हो। पीछे आपको मिलते हैं रेगुलर स्टॉक्स। एंड वाइपर की अगर मैं बात करूँ तो डिसेंट है, मुझे कोई बहुत खास नहीं लगा, it is just okay, but overall जो स्टॉक्स की क्वालिटी है that is quite good. And अगर मैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ तो मारुति के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। उसका कारण है कि इनके जो फॉन्ट होते हैं, ये जो लेटर्स इन्होंने लिखे हुए हैं ना, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं हमेशा से। एंड ये जो बड़े बड़े डायल्स लगाए हुए हैं तो वो अलग से ही अट्रैक्टिव लगते हैं मेरे को। एंड लेफ्ट साइड पे आपके पास है आर पी एम, पाँच हज़ार तक जाएगा खड़ी गाड़ी के अंदर। राइट साइड पे आपके पास है स्पीडोमीटर, मैक्सिमम टू ट्वेंटी है। I feel like ये गाड़ी एक सौ पचासी एक सौ नब्बे तक जाती होगी, but I do not do high speed test. Centre में आपको मिलता है एम I D, ऊपर आपके पास आ रहा है time two thirty four. Actually late इतना इसलिए हो गया because ये मैंने पहले सारा रिकॉर्ड किया था लेकिन ऑडियो ऑन करना भूल गया। Very nice. ये आउटसाइड टेम्परेचर है ट्वेंटी नाइन डिग्री। सेंटर में आपके पास यहाँ पे I think कुछ नहीं आता because मैंने कार को मल्टीपल टाइम्स ऑन ऑफ करके देख लिया, लेकिन यहाँ पर मुझे कुछ मिला नहीं। उसके नीचे यहाँ पर I think it is for gear indication, जो स्क्रीन है नीचे वाली। एंड सबसे नीचे आपको यहाँ पे एवरेज दिखा रहा है, तो रेंज है फाइव एटी एट की, ये है करंट एवरेज, जब मैं चलाऊँगा तब आएगी। एंड उन्नीस पॉइंट नौ का एवरेज दिखा रहा है पिछले ट्रिप का। तो जब मैं सुबह निकला था तो ये उन्नीस, तब ये बीस पॉइंट एक था, बट uh, कम कर दिया मैंने। This is the trip meter बाईस सौ बाईस सौ and this is the odometer छब्बीस सौ। तो गाड़ी अभी ब्रांड न्यू काइंड ऑफ है, सिर्फ दो हज़ार किलोमीटर चली है। फ्यूल भी भाई ने पूरा भर के दिया, कितना जितना मर्जी आप तेल उड़ाओ, कोई चक्कर नहीं। That's everything. And यहाँ से इस जगह से ही ना आप एम I D के एडजस्टमेंट भी कर सकते हो। अगर अब I don't know क्या वो, I think दोनों को दबा के होती है। I think इसको मैं दबाऊंगा और फिर इसको रोटेट करूंगा तब जाके एम I D की एडजस्टमेंट आ जाएगी। चलिए, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ राइट साइड की, तो राइट साइड पे आपको यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं। You can see यहाँ पे आपको मिलता है auto start stop on off के लिए। अगर मैं इसको होल्ड करता हूँ तो वो आप देख सकते हो ऑटो स्टार्ट स्टॉप मेरा ऑन ऑफ हो रहा है। इसके अलावा ये ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है, लेकिन ये ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन ना मुझे पता नहीं कुछ फीडबैक नहीं दे रहा है, ये कैसे चलता है I have no idea about it. या तो ये चलती गाड़ी में चलेगा या ये ब्रेक के साथ चलना चाहिए, I don't know exactly क्या सीन है, बट ये मुझे ऑन ऑफ करना नहीं आ रहा। Then कुछ एम्प्टी बटन्स हैं, साथ में आपको मिलती है हेडलाइट की एडजस्टमेंट। हायर वेरिएंट्स के अंदर यहाँ पे आपको एच यू डी कंट्रोल्स मिलते हैं, हेड्स अप डिस्प्ले का। आपको एक छोटी सी स्क्रीन मिलती है यहाँ पर अलग से, जहाँ पे आप स्पीड एंड अपने आर पी एम देख सकते हो। तो that is a very nice touch and segment first feature in Baleno. इसके अलावा अगर मैं डोर की बात करूँ तो डोर के ऊपर आपको मल्टीपल कलर एलिमेंट्स मिलते हैं, इसको खोल लेते हैं हम। तो सबसे ऊपर you can see this black touch, then you can see this blue accent which is plastic, and उसके नीचे यहाँ पे आपको मिलता है हल्का सा फैब्रिक ब्लू कलर का, एंड then ये भी ब्लू फैब्रिक है। तो ये दोनों काफ़ी ज़्यादा देखने में अच्छे लगते हैं, हाथ लगाने में it is quite decent. यहाँ पे आपको अगेन सिंपल ब्लैक टच मिलता है एंड नीचे आपको यही ऊपर वाला मटेरियल मिल जाता है। मिक्स एंड मैच किया कंपनी ने, बट ओवरऑल इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। एंड जो लैच है it is all black, latch completely black है, तो देखने में ख़राब नहीं लगता, लेकिन इसकी जो फीलिंग है ना ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम वाली नहीं है। It is not weak, ये हल्का नहीं लग रहा है, लेकिन बस ये प्रीमियम फीलिंग नहीं है इसके अंदर, जैसे किसी किसी क्रोम लैच में होती है ना बढ़िया वाली, भारी सा लगता है वो, ये नहीं लगता भारी सा, ये ओके लगता है। एंड ये जो लॉक वाला पार्ट है ये पता नहीं मारुति कितने सालों से यूज़ कर रहा है। यहाँ पे एक लाल रंग का स्टिकर लगा होता है सिर्फ, बहुत सारी गाड़ियों के अंदर मारुति का यही सीन है। इसके अलावा आपको एक मारुति का और अच्छी चीज़ दिखाता हूँ। ये आगे हमारे बटन, ऊपर यहाँ पे आपको मिल जाता है ओ आर वी एम के एडजस्टमेंट, नाइस। उसके पीछे मेरे पास है विंडोज़ के लॉक या अनलॉक का स्विच, एंड then मेरे पास है डोर्स के लॉकिंग अनलॉकिंग वाला स्विच। एंड uh, ये स्विच मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा एंड मैं चाहता हूँ ये स्विच ना हर गाड़ी के अंदर होना चाहिए इस तरह का। क्यों? देखो ऊपर आपके पास यहाँ पे एक लॉक का ऑप्शन मिलता है जो कि सिर्फ एक डोर को लॉक करता है at a time, and again you can see the passenger lock is open. लेकिन जैसे मैं ये बटन दबाऊंगा इधर वाला, पहली बात तो मेरे सारे डोर्स यहाँ से लॉक एंड अनलॉक हो जाते हैं। दूसरी अच्छी चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा क्या लगी, इसको मैंने खोला, मेरा डोर ओपन है, लेकिन पैसेंजर डोर अभी तक मेरा लॉक्ड है। तो that is the nice thing. बहुत सी गाड़ी में होता है कि जब आप डोर को खोलते हो तो आपके सारे डोर्स एक साथ खुल जाते हैं, तो वो मेरे को लगता है कि सेफ्टी बहुत ज़्यादा उसकी अच्छी नहीं है, क्योंकि अगर आप अपना डोर खोलते हो पीछे से कोई बच्चा दूसरा डोर खोल ले, that is not a nice thing. यहाँ पर डोर एंड बाकी के जो डोर्स हैं ड्राइवर के अलावा आपके पास उसका अलग से कंट्रोल है, तो that is the very nice thing. जब आप लॉक करोगे तो ड्राइवर का साथ में लॉक ज़रूर हो जाएगा एंड अनलॉक में ड्राइवर भी अनलॉक हो जाएगा, लेकिन अगर आप इंडिविजुअली करते हो तो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। That's the nice thing. इसके पीछे पावर विंडो के कंट्रोल्स जो बाकी मारुति कार्स के अंदर भी होते हैं। I think जो ऑटो है सिर्फ ये इल्यूमिनेटेड है, बाकी के जो कंट्रोल्स हैं उनके ऊपर कुछ भी नहीं लिखा हुआ। अगर मैं सेंटर कंसोल की बात करूँ तो सेंटर कंसोल के अंदर आप कुछ एलिमेंट्स आपको दूसरी गाड़ियों से बोरो किए हुए मिलेंगे। सबसे पहले अगर हम स्क्रीन की बात करें तो ये जो फ्रेम आप ऊपर देख रहे हो, it reminds me of Harrier and Nexon. बहुत ज़्यादा ये चीज़ देखने में वैसी लगती है। लेकिन अगर मैं इंडिविजुअल स्क्रीन की बात करूँ तो मारुति की स्क्रीन हमेशा से बहुत ज़्यादा शानदार रही हैं एंड ये भी एक शानदार यूनिट है। क्यों? इनमें फीचर बहुत ज़्यादा नहीं होते, लेकिन इनकी जो प्रैक्टिकलिटी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है एंड फ्लूइड स्क्रीन है काफ़ी ज़्यादा, सब कुछ एकदम सही से चलता है। अगर मैं सेटिंग में जाऊँ तो डिस्प्ले के अंदर you can see day and night की अलग अलग ब्राइटनेस है मेरे पास, तो मैं जितनी भी ब्राइटनेस सेट करूँगा डे एंड नाइट की वो अलग से सेट हो जाएगी। इसके अलावा बाहर आते हैं, इसके अलावा वॉइस जो व्हीकल अलर्ट्स है वो भी अलग अलग मैं स्क्रीन के ऊपर देख सकता हूँ। जैसे यहाँ पर लिखा है सीट बेल्ट, तो अगर मैं गाड़ी को चलाऊँगा तो सीट बेल्ट का आइकन ऊपर आ जाएगा। इसके अलावा बाकी छोटी मोटी चीज़ें यहाँ पर स्टीयरिंग व्हील के कंट्रोल्स को ऑन ऑफ कर सकते हैं, कीपैड को ऑन ऑफ कर सकते हैं। Then अगर मैं ऑडियो पे क्लिक करता हूँ तो ऑडियो के अंदर मेरे पास बेसिक कंट्रोल्स तो हैं ही, साथ में मेरे पास है स्पीड डिपेंडेंट वॉल्यूम कंट्रोल, यानी अगर मैं स्पीड को स्लो करता हूँ एकदम से तो कार की जो वॉल्यूम है वो भी एकदम से कम हो जाएगी। इमरजेंसीज में ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा काम आती है। उसके अलावा ये नीचे आता है मेरे पास एक वॉल्यूम अटेन्यूएशन ड्यूरिंग रिवर्स, यानी जब मैं कार को बैक पे लगाऊंगा तो हल्की सी आवाज़ कम हो जाएगी, तो रिवर्स करूँगा जब। तो बेसिक कंट्रोल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। उसके अलावा ऊपर से स्वाइप करके आप यहाँ पे छोटे मोटे आइकन्स लगा सकते हो, शॉर्टकट्स वगैरह। तो that's the infotainment system. यहाँ पे अगर नॉब्स होती दो, एक वॉल्यूम के लिए एंड एक सिलेक्शन के लिए, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। ये जो बटन दिया हुआ है ना इन्होंने, ये वो शानदार नहीं है।
Overall quality of the system is quite good. And इसके नीचे अगर मैं एसी वेंट्स की बात करूँ तो एसी वेंट चारों देखने में एक जैसे हैं, लेकिन जो एक्सट्रीम एंड वाले एसी वेंट है ना, इनके ऊपर एक खास टच है और वो है ये कार्बन रैप। बहुत ज़्यादा स्पेशल नहीं बना देगा ये इसको, लेकिन स्टिल थोड़ा सा बेटर लगता है जो सेंटर के एसी वेंट्स है, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लाइन्स है, तो मेरे को लगता है उस लाइन्स का फ़ायदा उठा के कंपनी ने इसको कार्बन रैप देने का सोचा ही नहीं। चलिए कोई बात नहीं, इनको बंद करने के लिए मुझे सेंटर में करना पड़ेगा, लेकिन जो साइड वाले हैं इनको बंद करने के लिए मेरे पास यहाँ पर ये डायल दिया हुआ है। वर्क्स फाइन, तो कोई दिक्कत नहीं इस तरह, किसी तरह की इन पर। इसके नीचे अगर मैं आ जाऊँ तो यहाँ पे you can see the grey accent, looks very cool and it is very soft touch. Then उसके नीचे यहाँ पे हमारे पास है एसी के कंट्रोल्स, एंड एसी के कंट्रोल्स में भी ऐसा कुछ है जो मैं चाहता हूँ हर गाड़ी के अंदर होना चाहिए। कीप वॉचिंग this. पहले बात तो जो ऊपर के जो फ्लैप्स हैं ये ऊपर नीचे होते हैं, जो नीचे के हैं ये बटन्स हैं, इनको आप दबाओगे तो ये बटन की तरह काम करेंगे, जैसे ऑफ हो गया और यहाँ से ऑन कर दो या चाहे ऑटो दबा दो, कुछ भी ठीक है। तो this was the A C for you. अब मुझे इस एसी में क्या सबसे अच्छा लगा, जब मैं ऑटो का बटन दबाता हूँ तो बाकी गाड़ियों की तरह इस गाड़ी की भी स्पीड बढ़ गई है फ़ैन की, तो that is a nice thing. लेकिन जो सबसे अच्छी बात मुझे लगी, ऑटो के साथ साथ ये मेरा मैनुअल इनपुट भी लेगा। कैसे? ऑटो दबाया, मैं चाहता हूँ हवा अंदर की ही, हवा बाहर से आ जाए। You can see fan की स्पीड एंड तक बढ़ती जा रही है। दोबारा मैं ये चीज़ करूँगा, अगर मैं ऑटो दबाऊँगा ये ऑन ज़रूर हो जाता है, लेकिन मैं इसको ऑफ कर सकता हूँ, क्योंकि ऑटो पे कार चाहती है कि वो सबसे जल्दी ठंडा करे, तो जल्दी ठंडा तो सर्कुलेशन बंद करके ही होगा, बाहर से हवा अंदर नहीं आएगी तब। लेकिन अगर मैं बाहर की हवा लेना चाहता हूँ तो I have the option for that. ये चीज़ मैं हैरियर में चाहता हूँ, हैरियर में ऐसा नहीं होता, मैं जैसे ही बाहर की हवा करता हूँ ऑटो ऐसी बंद हो जाता है। तो this thing is very nice according to me. इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, नीचे ट्वेल्व वोल्ट सॉकेट है हमारे पास, then U S B slot है, उसके पीछे गियर लीवर है। Gear lever is quite okay, कोई स्पेशल चीज़ नहीं है, लेकिन कोई ख़राब चीज़ भी नहीं है। You have the chrome ring, it looks okay and functioning wise it is quite soft. इसके पीछे I have the hand brake. And अब बात करते हैं प्रैक्टिकलिटी की, तो यहाँ पर हमारे पास दो यूटिलिटी स्पेसेस हैं, जहाँ पे टॉफ़ी पड़ी है ऊपर की तरफ, यहाँ पे आप कॉइन्स वगैरह छोटी मोटी रिसीप्ट रख सकते हो। इसके अलावा थोड़ी सी स्पेस मुझे हैंड ब्रेक के नीचे मिल जाती है, जहाँ पर मेरा वॉलेट वगैरह आ जाएगा। Then front पे यहाँ पे मेरे पास दो कप होल्डर्स हैं, डिसेंट साइज़ है, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, यहाँ पे आपको नॉर्मल ग्लास आएंगे। एंड इसके अलावा यहाँ पे मेरे पास मोबाइल या वॉलेट रखने के लिए मेरे को इनफ जगह मिल जाती है, जहाँ दो तीन फ़ोन्स आराम से आ सकते हैं। यहाँ पे आपने फ़ोन रखा है, पास में आपने चार्जिंग लगा दिया, तो that's the nice thing. इसके अलावा अगर मैं ड्राइवर साइड की बात करूँ तो ड्राइवर साइड के ऊपर मेरे को एक स्पेस यहाँ मिल जाता है, बॉटल होल्डर है, उसके पीछे थोड़ी सी जगह मिल जाती है छोटा मोटा सामान रखने के लिए। एंड then जहाँ पर मेरा हैंडल है वहाँ पर भी नीचे से कवर है, तो यहाँ पर भी मैं अपने कॉइन्स या रिसीट्स रख सकता हूँ।
इसके अलावा यहाँ पर एक कबी होल मुझे दिया गया है एंड कबी होल के अंदर छोटा मोटा सामान आ जाएगा। साथ में कबी होल के नीचे I have this for engine bay and this is for fuel lid. तो फ्यूल लिड के लिए मुझे वो बिल्कुल सबसे नीचे जाके हुक खींचने की ज़रूरत नहीं है, I can do it from here. जो बूट है, बूट के ऊपर बटन दिया हुआ है तो वो वहीं से खुल जाता है। एंड uh, अब अगर बात करूँ मैं ग्लव बॉक्स की इन the premium car, तो प्रीमियम कार का ग्लव बॉक्स बहुत ज़्यादा बेसिक है, बहुत ज़्यादा छोटा है, कोई खास जगह इसके अंदर नहीं है, ना ही कोई खास फंक्शन है जैसे कूलिंग वगैरह का। तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग लगा in a car this size, क्योंकि ये जितनी जगह दी है ना, इतना सामान तो बंदा वैसे ही बाहर रख लेगा, तो इसमें डब्बे की क्या क्या ज़रूरत है। चलिए, overall feeling is quite good. अब बात करते हैं सीट्स की, तो सीट्स की बोल्स्टरिंग काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है, थाई सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है, पैडिंग काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है एंड लॉन्ग रूट्स के ऊपर फ्रंट सीट्स में आपको किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। जो हेड रेस्ट है ये काफ़ी ज़्यादा टॉल लगते हैं, बट ठीक है, quite okay. And shape you can see, काफ़ी अच्छे शोल्डर्स बना रखे हैं सीट्स के ऊपर, तो it looks quite nice. Overall it is quite good. अगर मैं बात करूँ रूफ लाइनिंग की, तो sun visor on both sides, mirror on passenger side, driver side पे आपको मिरर सिर्फ हाई इवेंट्स के अंदर मिलता है। इसके अलावा इंडिविजुअल लाइट्स ड्राइवर की अलग, पैसेंजर की अलग, क्वाइट नाइस। अगर मैं शीशे की बात करूँ तो यहाँ पे मेरे पास मैनुअल एडजस्टमेंट है एंड you can see जब इसको मैं यहाँ रखता हूँ अपने व्यू को, तो मेरे को ये जो पीछे वाला लैच है ये नहीं दिखता, तो that is a very nice touch. अगर मैं हैंडल की बात करूँ, सॉफ्ट क्लोज, एक कार है कंपटीशन में नहीं आती है फोक्सवैगन वर्टस, लेकिन उसके अंदर I think ये एकदम से क्लोज होने वाले हैंडल्स मिलते हैं बेस मॉडल में। चलिए, that's the front part. And अगर मैं ओवरऑल लुक्स की बात करूँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगी पुरानी गाड़ी के मुकाबले। उसका रीज़न है जो डिफरेंट कलर्स यूज़ किया है, खासकर जो सिल्वर एंड ब्लू है ना, ये हल्का सा एक रॉयल सा शेड देने की कोशिश की गई है गाड़ी को, थोड़ा सा executive type look. And overall जो एलिमेंट्स है काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ये जो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील है इसकी वजह से भी थोड़ा सा आपको स्पोर्टीनेस बनी रहती है गाड़ी के अंदर। पुरानी गाड़ी के मुकाबले नई गाड़ी की क्वालिटी को थोड़ा बहुत सुधारा गया है। हाउएवर सारे के सारे हार्ड प्लास्टिक हैं, ये बस हल्का सा आपको सॉफ्ट फील होता है, अदरवाइज सब यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक है। ये भी चीज़ को सुधारा गया है। Oh my god, it is very soft now, sorry very hard, it is very hard. ये चीज़ भी हार्ड है, सिर्फ जो सॉफ्ट पार्ट है वो यहाँ पर है, if you can see. ये जो फ्रेम है स्टीयरिंग व्हील के, ये जो स्पीडोमीटर के ऊपर ये वाला फ्रेम, ये थोड़ा सा अभी आपको महसूस होगा हल्का। अपार्ट फ्रॉम this front के ऊपर और कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको हल्की फील हो। दरवाज़ा भी मारुति पुराने के मुकाबले सही है। So that's the front part of Baleno. बात करते हैं गाड़ी के रेयर सीट्स की। एंड रेयर डोर की भी अगर ओपनिंग एंगल की बात करूँ तो उससे पहले मैं आपको मारुति का खास फीचर दिखाना चाहूँगा। अगर मैं इसको अनलॉक करता हूँ तो सिर्फ ड्राइवर डोर खुलता है और कोई भी डोर नहीं खुलता। ये मुझे मारुति की खास टच लगता है, because अगर आप किसी बिजी एरिया के अंदर गाड़ी में बैठ रहे हो तो आपके बाकी के डोर्स लॉक्ड रहेंगे, सिर्फ आपका डोर खुलेगा, जिससे आप ईजिली कार के अंदर बैठ सको और आपको बाकी तरफ ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। That is something nice about the Maruti. And जब मैं दूसरी बार अनलॉक दबाता हूँ तब मेरे बाकी के डोर्स ओपन होते हैं, तो this is a nice touch.
इसे कर देते हैं बंद, इसे खोल देते हैं पूरा। तो एक स्टॉप इसको यहाँ मिलता है अगले डोर के जैसे, दूसरा स्टॉप इसको यहाँ मिलता है। लेकिन जो पिछला डोर है ना वो हल्का सा वेट में हल्का है, प्लस जो हिंज क्वालिटी है मुझे अगले डोर की जैसी नहीं लगी। ये ना सेंटर में रुकता तो ये बड़ी बड़ा लुल है। यहाँ देखो अगला डोर ऐसा नहीं है, अगला डोर एकदम सही से खुलता है। ये भी रुकेगा यहाँ पर, अरे वापस है, लेकिन ये कंपेरेटिवली ज़्यादा सही है, ये थोड़ा लुल है ये। चलिए अंदर बैठते हैं। अंदर बैठने में किसी तरह की आपको दिक्कत नहीं आएगी। इनफैक्ट जो एक चीज़ मैं बार बार नोटिस कर चुका हूँ, because ये मैं तीसरी बार वीडियो बना रहा हूँ फॉर सम रीज़न, जब भी मैं अंदर बैठता हूँ यहाँ पर मुझे सिर नहीं नीचे करना पड़ता। Altroz के अंदर या इवन i twenty के अंदर भी हल्का सा सिर नीचे करना पड़ता है। तो that's the nicest thing about the Baleno. And this is the rear leg room guys, as you can see leg room is plenty. ये चाबी से मैं आइडिया आप लगा लो, इतनी जगह है इसके आगे, ठीक है, इनफ जगह है। सीट्स हल्की सी स्कूप आउट भी कर रखी है वैसे कंपनी ने, बट आपको अच्छी खासी जगह मिल जाती है। एक दो मक्खियाँ गाड़ी में आ गई है, प्लीज़ इग्नोर that. इन सब के अलावा this is the maximum leg room, this is the optimal leg room, ये मेरे हिसाब से है। तो अपने पीछे बैठ के मैं इस गाड़ी में लंबा सफ़र कर सकता हूँ। And this is the head room I have, you can see कि सिर ऊपर टच नहीं हो रहा कहीं पर भी, ये ठीक है। और अगर मैं बिल्कुल पीछे सावधान होकर बैठूँ फिर हल्का सा टच होता है लाइक this, but uh, मेरे को लगता है लंबे बंदे बैठ के इसके अंदर जा सकते हैं। प्लस जब मैं पगड़ी पहन लेता हूँ तो मेरी हाइट थोड़ी सी बढ़ जाती है। Other than that my height is five ten, so I feel quite comfortable in the car. मेरे को लगता है छः फुट का बंदा भी इस गाड़ी के अंदर कंफर्टेबली बैठ सकता है। इसका लेग रूम इतना अच्छा है, आपको इतनी ज़्यादा जगह मिल जाती है इसलिए बैठने के लिए। इसके अलावा you can see the shoulder room as well, तीन बंदे बहुत आराम से बैठ सकते हैं। एंड uh, दूसरी अच्छी बात क्या है कि बेंच is almost flat, ये ऑलमोस्ट फ्लैट आपको फील होने वाला है, तो तीन बंदों को किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। जो पिछली थाई सपोर्ट है वो हल्की सी मुझे लैकिंग लगी, कंसिडरिंग the fact कि आपके पास लेग रूम इतना अच्छा है। कंपनी दो सीटों की थाई सपोर्ट थोड़ी सी अच्छी कर सकती थी। जो बैक रेस्ट है, बैक रेस्ट अगली सीट्स के मुकाबले थोड़ा सा कम कंफर्टेबल लगा मुझे। पिछला वाला थोड़ा खोखला सा लगता है। ये देखो सीट्स कैसी है, ऐसे हिल रही है, तो थोड़ा सा यहाँ पर कंपनी ने गोलमाल किया है। एंड हेडरेस्ट आपको पिछले फिक्स मिलते हैं, बीच वाले बेचारे को तो मिलता ही नहीं है। अगर मैं लेग रूम की बात करूँ, फुटवेल्स की सॉरी, तो footwells of the car are quite wide, दोनों तरफ वाइड फुटवेल हैं। सेंटर में आपको एक टनल ज़रूर मिलती है, लेकिन टनल की वजह से आपको किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, because tunnel के ऊपर का एरिया भी काफ़ी ज़्यादा खुला डुल्ला है, वरना की तरह नहीं है, पुरानी वरना की तरह। एंड साइड पे जो फुटवेल्स है वो भी काफ़ी वाइड है, तो तीन बंदे बहुत ईजिली इस गाड़ी के अंदर बैठ सकते हैं। अब अगर मैं अमेनिटीज़ की बात करूँ तो ये दो जगह तो बंदा पीछे वाला एक्सेस कर सकता है साथ में। उसके अलावा यहाँ पे आपको थोड़ी सी जगह मिलती है मोबाइल रखने के लिए, ट्वेल्व वोल्ट सॉकेट आपके पास पीछे है, सॉरी इस तरफ से खुलता था वो। एंड then यहाँ पे आपको थोड़ी सी जगह मिलती है मोबाइल वगैरह अगेन रखने के लिए, पर फ़ोन अपने ऊपर ही रखें। Then side पे आपको अगेन ब्लैक लैच, यहाँ पे छोटा मोटा सामान आप रख सकते हो या अपन मोबाइल रख सकते हो। इसके अलावा नीचे आपके पास एक बॉटल होल्डर है, यहाँ पे आपके पास थोड़ी सी जगह है। तो that's all the amenities. Soft close handle along with a toe coat hook.
This is open by the way, spring दिख रहा है आपको इस गाड़ी के अंदर, हर गाड़ी में नहीं दिखता, but no big deal. And then the rear light, premium है तो प्रीमियमनेस के हिसाब से पीछे भी लाइट देनी चाहिए ना कंपनी को। ओके, सेंटर पर रख देते हैं, अपने आप बंद हो जाएगी। वैसे मैं इसको ऑफ ही रिकमेंड करता हूँ हमेशा। तो that's the rear of Baleno. Tray is quite large, आपका सामान पीछे अच्छा खासा आ जाता है, लेकिन अगर आपने ट्रे कनेक्ट कर रखी है, जैसे ये यहाँ पे कनेक्ट हो रखी है इस समय, तो आपकी ट्रे उठ जाएगी, सामान आपका आगे की तरफ गिर जाएगा, तो उस चीज़ का ध्यान रखें। And so that's the Baleno for you. एक चीज़ जो मैं नोटिस कर रहा हूँ, ऊपर का एरिया सारा वाइट है, नीचे सारा ब्लैक है, एंड विंडो का size is quite okay, not very big but not very small either. पीछे आपको क्वार्टर पैनल विंडो मिलती है जो बेसिकली किसी काम की नहीं है, सिर्फ देखने में क्यूट है। तो सारा कुछ ब्लैक होने के बावजूद ना आपको अंदर क्लॉस्ट्रोफोबिक फील नहीं आती। This is something very good about the Baleno. And मेरे को लगता है अगर कोई भी गाड़ी प्रीमियम कहती है अपने आप को तो उसमें आपको क्लॉस्ट्रोफोबिक फीलिंग नहीं आनी चाहिए। एंड सेम चीज़ Baleno के अंदर भी है, आपको यहाँ पे क्लॉस्ट्रोफोबिक फीलिंग नहीं आती, आपको खुला डुला लगता है, इसलिए आप इस गाड़ी के अंदर बैठ के ईजिली लंबी जर्नीज कर सकते हो बहुत आराम से। एंड अब गाड़ी को चला के देखते हैं। And in the driving seat, अगर आप मारुति के अंदर बैठे हो तो सबसे पहले हमें करना चाहिए seat belt, because of obvious reasons. And this is the key of the car, I guess it's clearly visible. Old school key, Maruti design, and uh, no swipe as such. बहुत ही हल्के से रंबल के साथ ये पेट्रोल इंजन स्टार्ट हो जाता है। And let's roll, and car locks itself at twenty K M P H. जैसे आप ट्वेंटी पे जाते हो अपने आप आपके डोर्स लॉक हो जाते हैं। अच्छी विजिबिलिटी एंड लाइट कंट्रोल्स की वजह से ना गाड़ी को चलाना बहुत ज़्यादा आसान है। मीन वाइल मैं बहुत कम स्पीड के ऊपर था, अभी मैंने कट लिया है, लेकिन उसके बावजूद जो टर्निंग के समय फीडबैक है ना स्टीयरिंग का, वो काफ़ी अच्छा है। चलिए ड्राइविंग की बात करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ Viewing Angles की, तो viewing angles of the car are very nice, very decent, very pleasant I shall say, and everything remains clearly visible. In fact mirrors भी काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है, तो आपको व्यूइंग एंगल हमेशा अच्छे मिलेंगे और आपको गाड़ी चलाते समय किसी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन नहीं रहेगा आपके सामने। इसके बाद अगर मैं फीलिंग की बात करूं, जहां पर इंसान सबसे पहले टच करता है या उन चीज़ों को, तो steering of the car feels very nice to hold, and steering of the wheel overall भी देखने में क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो जब इसको चलाते हो ना आपको और ज़्यादा मज़ा आता है। एंड अगर मैं फील एंड फीडबैक की बात करूँ तो सेंटर के अंदर आपको हल्का सा डेड महसूस होगा ये, जैसे बाकी की मारुति कार्स के अंदर आजकल है। सेंटर में हल्का सा डेड है, लेकिन जैसे हम इसको कॉर्नरिंग पर लेकर जाते हैं, हल्के से इस पर टर्न्स वगैरह करते हैं, तो it feels alive, unlike the i twenty which remains dead. I twenty का जैसे हर समय स्टीयरिंग आपको डेड लगता है कि कोई जान नहीं है इसके अंदर, बस कार को घुमा रहा है, उस तरह से नहीं है। जब आप इसको मोड़ते हो तो आपको टायर्स के साथ एक डायरेक्ट कॉन्टैक्ट फील होता है, लेकिन वो आपको सिर्फ हार्ड टर्न्स जो होते हैं जहाँ पर ज़्यादा आपने गाड़ी मोड़ी है वहाँ महसूस होगा। हल्के हल्के छोटे मोटे लेन चेंजेस के अंदर it is okay okay, it is not bad. Just ये बता रहा हूँ कि आपको ये ओके ओके फील होता है। Compare to i twenty it is very good. Altroz से हल्का सा आपको पीछे लगेगा। इसके अलावा अगर मैं पैडल्स की बात करूँ तो पैडल्स मारुति के बहुत ज़्यादा परफेक्ट है। मैंने पिछले Baleno की वीडियो में भी ये बात बताई थी।
कि स्टीयरिंग पैडल एंड गियर की मारुति में हम बात ना किया करें, क्योंकि ये चीज़ें इनके बहुत परफेक्ट होती हैं सुजुकी की गाड़ियों की। एंड उसी तरह से यहाँ पर भी है, आपका क्लच का थ्रो बहुत ज़्यादा ईजी है, बहुत ज़्यादा लाइट है, थ्रो बहुत कम है बेसिकली क्लच का, तो आपको गाड़ी शहर के अंदर चलाने में इवन मैनुअल वर्जन के अंदर आपको ज़्यादा किसी तरह की दिक्कत महसूस नहीं होगी। उसके अलावा क्लच के साइड में ना छोटा सा डेड पैडल भी है, तो जहाँ पर हल्का सा पैर रखने की जगह है मेरे को। हालांकि मेरा जूता इसके अंदर थोड़ा थोड़ा अटक रहा है क्लच के साथ में, अभी मैंने नॉर्मल स्नीकर्स पहने हुए हैं, अगर मैं बड़े जूते पहनूंगा तो वो डेफिनेटली इसके अंदर अड़ेंगे। तो ये एक छोटी सी एर्गोनॉमिक ऑब्जर्वेशन है जो लोग इसमें इंटरेस्ट लेते हैं डेड पैडल्स में। Otherwise it is very much fine, it is very much adequate. And इसके अलावा अगर मैं गियर्स की बात करूँ, इस गाड़ी के गियर्स काफ़ी ज़्यादा मक्खन है। एंड I think मैं पाँचवें में ही हूँ and I have no idea कब मैंने पाँचवा गियर भी डाल दिया। It is they are smooth, मतलब आपको इन चीज़ों पर ना ध्यान नहीं देना पड़ता जैसे कुछ गाड़ी में आपको ध्यान देने की ज़रूरत होती है। स्पेशली ये Altroz के गियर थोड़े से आपको रबड़ी फील होते हैं इसके मुकाबले, खाने वाली रबड़ी नहीं, रबड़ वाली रबड़ी, तो थोड़े से आपको रबड़ी रबड़ी कह रहा हूँ बार बार, रबरी फीलिंग आती है Altroz के गियर्स में, इसमें वो चीज़ नहीं है। i twenty के गियर्स इससे थोड़े से बेटर है, तो that's the feeling. इसके अलावा जो ड्राइविंग पोजीशन है, सिटिंग वगैरह, वो भी आपको जैसे मैंने इंटीरियर का समय बताया काफ़ी कंफर्टेबल है, तो आपको ओवरऑल गाड़ी चलाने के अंदर बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। इसके बाद अगर मैं handling, suspension and ride quality की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बैलेंस है इस गाड़ी के अंदर। Handling वाइज क्योंकि आपको कॉर्नरिंग के अंदर फीडबैक मिलता है तो गाड़ी की हैंडलिंग काफ़ी ज़्यादा शानदार है। प्लस गाड़ी की क्योंकि आम हैचबैक्स के मुकाबले लेंथ ज़्यादा है, तो उस वजह से गाड़ी की जो Stability है कार के मतलब रोड के ऊपर जो Stability है गाड़ी की वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनी रहती है। और उस वजह से हैंडलिंग को थोड़े से एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलते हैं इसके। जैसे अगर मैं अभी एकदम से टर्न लूँ तो कार डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से इसको काउंटर कर लेती है, कवर कर लेती है, लेकिन गाड़ी में बॉडी रोल है तो सस्पेंशन Baleno का हमेशा ही थोड़ा सा सॉफ्ट रहा है compare to previous Baleno. I feel like कि थोड़ी सी बेटर है, बट उसका रीज़न ज़रूरी नहीं है कि सस्पेंशन में चेंजेस हो, क्योंकि गाड़ी का वेट भी हल्का सा बढ़ा है तो उस वजह से भी हो सकता है आपको सस्पेंशन थोड़ा सा बेटर महसूस होगा, कार थोड़ी सी ज़्यादा प्लांटेड लगेगी आपको पुरानी Baleno से। अदरवाइज अगर मैं इसको एज अ कंफर्ट देखूँ, गाड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी है। Baleno is not a hatchback जिसको आप रेसेस करो एंड एवरीथिंग, तो जैसे ही मैं इसको एकदम से टर्न देता हूँ तो बॉडी रोल है कार के अंदर and it is very much evident. पीछे मैंने Altroz का भी रिव्यू किया था तो Altroz के अंदर बॉडी रोल is, इसके मुकाबले अगर मैं बोलूँ it is zero. इसका बॉडी रोल अच्छा खासा आपको महसूस होगा। ठीक है, ये गाड़ी आपको अच्छी खासी बॉडी रोल है Baleno के अंदर, even in in a premium hatchback मैं बात कर रहा हूँ, and body roll is present, it is very much evident in this car. तो अब बॉडी रोल है because suspension soft है, सॉफ्ट सस्पेंशन की वजह से आपकी जो शहर के अंदर की राइड क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा ऑसम है। अगर आप हाईवे के ऊपर भी जाते हो तो भी बीच में आपको हल्की सी बीप आ रही होगी, that is because of eighty K M P H. जब एटी के आसपास गाड़ी होती है तो गाड़ी बीप करती है। So coming back to ride quality, शहर के अंदर जो छोटे मोटे बम्प्स आते हैं ना, वो गाड़ी बहुत अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब कर लेती है।
गाड़ी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है फॉर सिटी यूज़। अगर मैं हाईवे की बात करूँ तो थोड़ी सी आपको बाउंसी महसूस होगी कंपेयर टू i twenty, ये थोड़ा सा डिफरेंट फील होती है। किस तरह से i twenty के अंदर ना आपको बहुत अच्छा मिल जाता है आइसोलेशन, तो आपको इतना फील नहीं होता कि आपकी गाड़ी हिल रही है। गाड़ी हिलती है, बॉडी रोल वगैरह है i twenty के अंदर, लेकिन उसमें आपको बॉडी रोल फील नहीं होता because उसका आइसोलेशन अच्छा है। इस गाड़ी का आइसोलेशन इतना शानदार नहीं है, तो आपको लगेगा शायद ये गाड़ी ज़्यादा खड़क रही है, ऐसा कुछ है, बट ऐसा नहीं है। गाड़ी ओवरऑल जो बैलेंस है वो i twenty से हल्का सा बेटर ही है इस गाड़ी का, but it is nowhere near the Altroz. Altroz की जो Stability है गाड़ी की, जब आप सौ पे एक सौ बीस पे लेके जा रहे होते हो, वो इन दोनों गाड़ियों से मच बेटर है। So overall suspension is soft, ride quality in city is very good, ride quality on highway is a bit bouncy. अब अगर मैं इंजन ऑप्शंस की बात करूँ तो Baleno में हमारे पास ऑप्शन आता है एक one point two litre naturally aspirated petrol engine का, जिसमें चार सिलेंडर है एंड वो बनाता है तकरीबन eighty nine B H P and एक सौ तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क। अब ये जो नंबर्स हैं ना, ये वैसे तो आपको प्रीमियम कार के लिए, प्रीमियम हैचबैक के लिए काफ़ी ज़्यादा कम लगेंगे, पहली बात। दूसरी चीज़, Altroz एंड i twenty के अंदर भी आपको सिमिलर से नंबर मिलते हैं, बट सम how ये गाड़ी उन दोनों गाड़ियों से फास्ट महसूस होती है। i twenty से ज़रा सा फास्ट, लेकिन Altroz से काफ़ी ज़्यादा फ़र्क लगता है इस गाड़ी का अगर आप नेचुरली एस्पिरेटेड को कंपेयर कर रहे हो तो। उसका रीज़न है कि एक तो Altroz थोड़ी सी हैवी है, ये थोड़ी सी गाड़ी उससे हल्की है। मारुति कहता बराबर वेट है, लेकिन ये थोड़ा सा फ़र्क है इस गाड़ी का, साठ से सौ किलो के बीच में depending on the variant. And दूसरी चीज़, क्योंकि ये फोर सिलेंडर इंजन है, Altroz के पास थ्री सिलेंडर इंजन है, I think i twenty का भी थ्री सिलेंडर है, तो वो जो पावर प्रोड्यूस करते हैं ना उसके कैरेक्टरिस्टिक थोड़े से डिफरेंट होते हैं। एंड uh, क्योंकि ये फोर सिलेंडर है, ये पावर बहुत ईजीली प्रोड्यूस कर लेता है बड़े एफर्टलेसली, एंड आपको पता भी नहीं चलता कि आपकी गाड़ी कब पुश कर लेती है बड़े आसानी से कंपेयर टू those cars. अगर मैं वैसे इन जनरल बात करूँ तो यस, आपको थोड़ा सा लगेगा कि Performance थोड़ी सी और ज़्यादा होनी चाहिए थी, क्योंकि अगर आप हाई स्पीड के ऊपर जा रहे हो फिफ्थ गियर के ऊपर और आपको एकदम से ओवरटेक करना है, तो जो तो ऑटोमेटिक वेरिएंट है वो फटाफट डाउन शिफ्ट कर लेता है, लेकिन जो मैनुअल वेरिएंट है जिसको अभी हम चला रहे हैं, ये आपको हल्का सा लैकिंग महसूस होगा। एंड आपको हाई स्पीड्स के अंदर, खासकर अगर आप अस्सी सौ पे जा रहे हो पाँचवें गियर पर, आपको एकदम से ओवरटेक करना है, तो जो मिड रेंज है गाड़ी की दो हज़ार आर पी एम के बाद वो काफ़ी ज़्यादा फ्लैट है, तो ओवरटेक करने में आपको हल्का सा फील होगा कि गाड़ी थोड़ी सी स्लो है, आपको फटाफट चौथे पे करके गाड़ी को निकालना पड़ेगा, अदरवाइज आपको गाड़ी स्लगिश महसूस होगी at that time. Other than that, अगर मैं शहर की Performance की बात करूँ तो शहर के हिसाब से ये गाड़ी Altroz एंड i twenty दोनों के मुकाबले थोड़ी सी ज़्यादा ही कैपेबल फील होती है। सिर्फ हाईवेज़ के ऊपर आपको फील होगा कि गाड़ी में अगर थोड़ी सी और जान होती तो it would have been slightly better. Other than that I do not think कि मारुति को इसके अंदर, इस पर्टिकुलर नेचुरली एस्पिरेटेड मॉडल के अंदर कुछ करने की ज़रूरत है। मारुति को टर्बो वेरिएंट की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। एंड पहले जो इंजन आता था बूस्टर जेट का Baleno आर एस के अंदर, I think वो सेम इंजन इन्होंने फ्रॉन्क्स के अंदर दे दिया है। तो अगर आप ज़्यादा पंची कार लेना चाहते हो विद मारुति का भरोसा, मारुति का पेट्रोल इंजन, तो आप फ्रॉन्क्स पे भी जा सकते हो। However refinement wise that engine is very good, but जो Baleno का इंजन है ये काफ़ी ज़्यादा साइलेंट है। एंड ये इतना ज़्यादा साइलेंट है कि अगर आप थर्ड गियर के ऊपर अगर आप डीजल कार चलाते हो ना, तो आप तीसरे गियर पे सौ पे चले जाओगे और आपको भूल जाएगा कि आपको गियर डालना है। It is that good. So This was the performance part of the Baleno. Overall performance is quite adequate. अगर आप इसको पुश कर रहे हो तो आपको लगेगा कि कार थोड़ी सी लैकिंग है एंड एक turbo variant Baleno R S जैसा कुछ मार्केट के अंदर अब चाहिए, अब वो ज़रूरी हो गया है। बम्प आया था बहुत बड़ा और बहुत आराम से निकल गया इस गाड़ी के नीचे से, लव it. चलिए, राइड क्वालिटी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा शानदार है and it is a huge plus point. अब मारुति है तो एक और सवाल बनता है कितना देती है। तो you can see auto अभी छब्बीस सौ चला हुआ है, लेकिन अगर ट्रिप मीटर की बात करें तो इक्कीस सौ पचानवे एंड ट्रिप बी भी बराबर है। एंड इक्कीस सौ पचानवे का अगर मैं एवरेज की बात करूं तो it is twenty on the M I D. अब ये इक्कीस सौ पचानवे सारा हाईवे पर नहीं चला है, ये कुछ हाईवे है और कुछ शहर है। I will call it like approximately fifty fifty, क्योंकि मेरे फ्रेंड की कार है तो मैं जानता हूँ। तो ट्वेंटी का एवरेज दिखा रही है, अगर मैं दो कम भी कर दूँ तो आपको अठारह का एवरेज मिल रहा है शहर और हाईवे का मिला के। अगर मैं सिर्फ हाईवे की बात करूँ तो I am assuming कि हाईवे का एवरेज बेटर ही होगा ट्वेंटी से। तो वो थोड़ा सा अभी, क्योंकि अगर मैं लॉन्गर चलाऊँगा तो मैं आपको एक आइडिया दे पाऊँगा कि हाईवे के ऊपर गाड़ी कितना दे देती है। जैसे मैं पुश करता हूँ तो माइलेज ड्रॉप ज़रूर होता है, but I just wanted to see कि अगर अस्सी पे हम लेके आते हैं ना तो क्या नंबर रहता है एम I D के ऊपर। और राइट, अभी हम अस्सी पे जा रहे हैं कांस्टेंट। ठीक है, जब हम पुल उतर रहे थे तो थोड़ी सी एवरेज दिखा रहा था, ट्वेंटी नाइन दिखा रहे हैं, पागल हो गया। अस्सी से ऊपर मैं जा रहा हूँ फिफ्थ गियर के ऊपर, thirty three, are you mad bro, thirty five, ये गड़बड़ है भाई, ये ये झूठ बोल रहा है, इतना नहीं होता। या तो मैंने बहुत हल्का पैर दबा रखा है, उस हिसाब से मैं तो सिर्फ चालीस की एवरेज निकाल लूँगा अगर ऐसा रहा। अब कम होना शुरू हो गया। बी एम डब्ल्यू वाले भैया निकल निकाल लो हमारे आगे से, क्यों हमें स्लो कर रहे हो। ठीक है, अगर ये देखो अभी ट्वेंटी फोर पॉइंट टू पर रुक गया, twenty four point one, probably twenty three करेगा अभी। ठीक है, I think this is a more realistic figure. और ये मैं चला रहा हूँ एट्टी के आसपास, <laughs> सत्ताईस ही क्या, ये बोंगा गाड़ी है भाई, ये कुछ भी दिखा रही है। और मेरे को लगता है अगर हाईवे पे इसको मैं चलाऊंगा तो I feel like मैं इससे बीस अबव एवरेज निकाल लूंगा, because Maruti के इंजन काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट तो होती है, ये बात सबको पता है। तो ये तो हो गया ओवरऑल रिव्यू Baleno के बारे में। अब किनको ये गाड़ी लेनी चाहिए, किनको अवॉइड करनी चाहिए, उस चीज़ की बात कर लेते हैं। देखिए, Baleno की स्ट्रेंथ्स काफ़ी ज़्यादा है, जैसे कि रिफाइनमेंट इंजन की बहुत ज़्यादा अच्छी है, नेचुरली एस्पिरेटेड होने के बावजूद गाड़ी की Performance अच्छी है, गाड़ी की माइलेज भी अच्छी है, गाड़ी में कंफर्ट भी काफ़ी ज़्यादा है, गाड़ी के अंदर स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा है। एंड अब जो न्यू Baleno है वो बाहर से देखने में भी रिफ्रेश कर दी गई है, अंदर से भी आपको लेआउट थोड़ा सा अच्छा मिल जाता है। जो क्वालिटी है मटेरियल्स की वो भी काफ़ी ज़्यादा ओके है, मतलब मैं ख़राब नहीं कहूँगा, लेकिन मैं ये भी नहीं कहूँगा it is very premium, right, it is just like Swift, बस थोड़ा सा सब कुछ बड़ा बड़ा आपको लगता है इस गाड़ी के अंदर क्योंकि गाड़ी थोड़ी सी बड़ी है। तो that's Baleno for you. And क्योंकि ये सब स्ट्रेंथ्स हैं तो Baleno को रेकमेंड करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, स्पेशली नोइंग the fact कि अब गाड़ी की जो आउटर चैसी है, जो आउटर शीट है बॉडी की, वो भी आपको हल्की सी थिक महसूस होती है, तो एटलीस्ट मेंटली आपको लगेगा कि आप एक सॉलिड गाड़ी के अंदर बैठे हुए हो कंपेयर टू ओल्ड Baleno. चाहे गाड़ी सॉलिड हो या ना हो, वो क्रैश टेस्ट का काम है बताना, मेरा काम नहीं है। तो ओवरऑल जो Baleno है it is, ये हमेशा से एक बहुत अच्छा पैकेज रहा है एंड अभी भी ये गाड़ी बहुत ज़्यादा अच्छा पैकेज है, ठीक है। जिन्होंने पुरानी Baleno डीजल चलाई उनको ये गाड़ी अंडर पावर लगेगी। अदर देन that ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चलने में, ड्राइविंग डायनामिक्स, Handling सब कुछ गाड़ी का ठीक है अगर हम बॉडी रोल को काउंट ना करें तो। गाड़ी काफ़ी ज़्यादा शानदार है, हर बंदा इसको ले सकता है। अगर आपके पास बड़ी फैमिली है और आप खुले डुले पाँच बंदे बिठाना चाहते हो तो आप Baleno को कंसिडर कर सकते हो। अगर आप यंगस्टर्स हो, आपको चाहिए ट्रिप वगैरह के लिए कार, तो गाड़ी के अंदर स्पेस भी अच्छा है, गाड़ी के बूट स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है, तो उस केस के अंदर भी आप Baleno को कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको पॉकेट फ्रेंडली कार चाहिए और आप चाहते हो कि आपका डिसीजन फाइनेंशियली सही हो, तो उस केस के अंदर भी आप Baleno को काउंट कर सकते हो, because गाड़ी की सर्विसिंग मेंटेनेंस काफ़ी ज़्यादा चीप है, गाड़ी की माइलेज काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एंड then resale गाड़ी की बहुत ज़्यादा अच्छी है। पार्ट्स भी गाड़ी के आपको लोकली मिल जाते हैं, मारुति ओ ई एम पार्ट्स जो जेन्युइन पार्ट्स है जिसमें जी पी लिखा होता है गगनप्रीत, तो जेन्युइन पार्ट्स भी आपको इजीली अवेलेबल हो जाते हैं मार्केट के अंदर। तो Baleno में ओवरऑल कोई मेजर फ्लॉ नहीं है एक्सेप्ट टू थिंग्स। पहली चीज़ तो गाड़ी के अंदर थोड़ी सी प्रीमियमनेस मुझे लगता है कि और इंप्रूव हो सकती है, क्योंकि Altroz प्लस i20 दोनों गाड़ियाँ आपको अंदर से ज़्यादा प्रीमियम महसूस होती है। ऑल्ट्रोज थोड़ी सी बेटर लगती है, i20 काफ़ी ज़्यादा बेटर लगती है अगर आप उन चीज़ों को देखो। At least visually i twenty and Altroz दोनों गाड़ियाँ इस गाड़ी के मुकाबले थोड़ी सी ज़्यादा प्रीमियम महसूस होती हैं। इसके अलावा दूसरी चीज़ जो मेजर फैक्टर है Baleno को हल्का सा पीछे खींचने का मेरी ओपिनियन से, वो है गाड़ी की सेफ्टी। अब जो नई Baleno है ये पुराने के मुकाबले कंपनी क्लेम तो करती है कि ज़्यादा स्ट्रांग है। अगर आप शीट मेटल को दबा के देखो, वो जो लोग देसी टेस्ट करते हैं, टेस्टिंग बिल्ड क्वालिटी लात मार के, उसके अंदर भी Baleno नई वाली पुरानी Baleno के मुकाबले ज़्यादा बेटर है। इनफैक्ट Baleno की आउटर शीट ग्रैंड विटारा से भी थोड़ी सी आपको बेटर महसूस होगी। That's the quality improvement in new Baleno. लेकिन जो न्यू Baleno है उसका भी क्रैश टेस्ट प्रॉपर नहीं है, तो मैं आपको अपनी तरफ से कोई वर्डिंग नहीं दे सकता ये गाड़ी पुराने से कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बट I am assuming कि यार पुरानी का I think zero star था, तो इस वाले का I feel like एक या दो आ सकता है, आने को तीन भी आ सकता है, बट उसके ऊपर मेरी कोई वर्डिंग नहीं है इस समय। पुराने के मुकाबले ये गाड़ी बेटर है, that is for sure. तो जो लोग Baleno को सेफ्टी की वजह से इग्नोर करते थे वो अब इस गाड़ी को कंसिडर कर सकते हैं। नंबर टू, जो लोग अभी भी सेफ्टी के पीछे ही हैं कि मुझे तो मेरी गाड़ी के लिए, मेरी परिवार के लिए बेस्ट सेफ्टी चाहिए, उनके लिए फिर Altroz ही बचती है, because i20 कहने को थ्री स्टार तो है, लेकिन वो Baleno से कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है in terms of safety. So that's the new Baleno for you. And मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कंपनी बताती है कि गाड़ी को भारी किया गया है, सेफ्टी इंप्रूव करी गई है, पर क्या आपको वो चीज़ लगती है या आपको लगता है कंपनी ने सिर्फ वेट को इधर उधर कर दिया है ताकि बाहर से ज़्यादा सॉलिड महसूस हो लेकिन अंदर से उतनी हल्की रहे? Do you think the new Baleno is more safer than the previous Baleno, और do you think कि अभी भी लोगों को i20 या Altroz के ऊपर ही रहना चाहिए? मुलाकात करेंगे अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए keep liking, sharing, subscribing and supporting. Bye bye.